तुम्हें जो चाहिए एक काली मिर्ची और तिल्ली के काली तिल्ली के साथ दाने हतेली में रखकर अपनी कामना करकर मन से अपने मन के बात को कहकर संकर भगवान के शिवलिंग पर चड़ा दीजिए आपकी मनो कामना कहते हैं हर महीने शिवरात्री आती है इस शिवरात्री पर मुख्ष शिवरात्री पर चड़ाऊगे अगले महीने की जब शिवरात्री आगी तो अपकी मनोखामना पूरी हो जाएगी एक काली मिर्ची और साथ काली तिल्ली के दाने मातर साथ महाराज, जिसके घर में प्लेश रेता हो, बहुत जादा लड़ाई जगड़े हो रहाँ, साज बहु की जगड़े, ना कुछ सुने को तैयार ना साथ सुने को तैयार, और घर में विचारे कुर्षों की आपद, यहां भाई बहु की जगड रहे हो, उसको शंकर को समर्पित कर दीजिए जिंदगी में कभी सास बहु का जगड़ा नहीं हो शिवरात्री के दिन उसको समर्पित करें आपके घर में कभी कलेश नहीं मैं सकते और शिवरात्री के दिन रात्री को बारा बजे शंकर भगान को धतुरशा और का बारा वजो रात्री को शिविची पे नातुरा चड़ा ओं और आप शीरी शिवाय नमस्तुभ्यं का जापतमाओए लृड-फ्टें- शिरी शिवाय नमस्तुभ्यम फिर से बोलो शिरी शिवाय नमस्तुभ्यम धतूरा चड़ा कर शिरी शिवाय नमस्तुभ्यम का इस्मर्ण करिये और जो दुकान नहीं चलती हो घर में लच्मी नहीं टिकती हो खेत में फसल अच्छी नहीं आती हो, संपदा नहीं आ रही हो, बस उस धतूरे को लाल बस्तर में बांद कर अपनी दुकान में, अपने बेपार में, अपने घर में, रात को साड़े बारा बज़े उठा कर ला और चार बज़े के पेले उसको अपनी दुकान बेपार में उसक जो व्यक्ति जादा विमार रेता हो बहुत विमारी उसको घेरे रेती हो परेशान रे रहा हो विमारी बिमारी बिमारी बनी होई है तो बोर चड़ा यह बेर क्या बोलते हैं आपर बेर की बोल वो खाने वाला बेर जो होता है उस बेर को साथ बेर ले लो और साथ बेर को लेकर अपने उपर से घुमातर शिवरात्री की दोपहर के बारा बजे संकर भगवान के शिविलिंग पर ले जाकर उस बेर को चड़ा दीजिए आपका रोग आप तीन महीने के अंदर समाप्त हो जाए शिवरात्री के दिन बेर चड़ाने का बड़ा मात्व है और शिवरात्री पर चड़ा हुआ वह वो बेर उठाकर लिया यह और उस बेर को उठाकर रख लीजिए मान लो किसी को उदर से जुड़ी हुई जब तकलिफ रहती है पेट से जुड़ी हुई कोई भी प्रावलम अगर पेट से जुड़ा हुआ कोई भी रोग आपको लग गया और डॉक्टर की दवाई चल रही है सारी उशदी चल रही है जो शिवरात्री पर आपने बेर चड़ाया है वो बेर अगर आप किया रखा हुआ है वो बेर उस रोग वाले व्यक्ति को खिला दीजिए आदे गंटे के अंदर पेट का दर्द पेट की तकलिप पेट का केसा भी रोग होगा एक दम आराम लग जाएगा उस बेर में इतना प्रबलत आ जाती है शंकर को जो शिवरात्री की दिन बेर चड़ाया जाता है वो केवल शिवरात्री की दिन करने का होता है करते हैं जिसका व्यपार ना चले व्यवसाय ना चल रहा हो बहुत जादा कश्ट में जीवन निकल रहा हो और बहुत ही जादा तकलिप हो रही हो तो धतूरे को हल्दी में डुगो कर चंकर भगवान को शिवरात्री के दिन रा अब हम बोलकर लाल कपड़े में उसको बांद कर वेपार वाली जगा में कहीं पर भी उसको बांद दिया जाए वेपार पीछे नहीं अटता वेपार अगरने भाव में बढ़ता चले गरता है महाराज उस धातूरे को केवल पंतु शिवराक्तरी के दिन रात को बारा वजे ही किया जाए हल्दी में डुबोना पड़ता है यही प्रमान एक क्रम में ओर है माराजी लिंग पुराण कती है मान लो किसी व्यक्ती को कोई भारी बिमारी हो गई बड़ा रोग हो गया और वो रोग डाक्टर कह रहा है कि यह ठीक नहीं होना है बहुत तकलीफ उसमें है और कश्ट ही कश्ट है वो ठीक नहीं हो रहा दबाईयां दबाईयां लग रहे हैं यह गोलियां गोलियां खा रहे हैं त सब्सक्राइण Алधि किसी भी श्रवत्री के दिन साथ धतूरे लेकर एक धतूरे में मॉली लच्छा नाड़ा लपेच कर चंद्र मोली भगवान का इस्तमर्ण करकर उस मोली को लपेट कर छेड अतूरे में अब чेजए आगोकर में हलदी लगाकर शंकर भगवान की जनाधारी जनाधारी में आपको पहले भी वरणन किया है शंकर भगवान का ये शिवलिंग है ये जनाधारी है ये भगवान का जल निकलने का इस्त्रोत, चरणारविंद का भाव शिवलिंग जहां रखा हुआ है, ये पारवती जी का हस्त कमल जो ये गोल भाग है, ये पारवती का हस्त कमल जहां शिवलिंग रखा है, जहां से जल नीचे गिरता है उसके सीधे भाग में श्री गणेजी महराज का स्थान है उसके उल्टे भाग में श्री कार्ती के जी का स्थान है जलाधारी के सामने एक मोटी सी लाइन होती है कहीं साब बना होता है कहीं स्थान बना होता है जो मोटी सी लाइन है ये संकर भगवान की सबसे चोटी लड़की असुक सुंदरी का स्थान जलाधारी के उपर जो तीन टेकी लगी है ये भ्रगु रिशी का भंगी गण का स्थान इसके उपर जो कलस है कलस में जो पानी भरा जाता है वो पानी जो बुंद बुण नीचे गिरता है ये संकर भगवान की पाँच लड़कीयों का इस्थान है जया, भिशहरा, सामरीबारी, धो तली और देव, ये पाँच लड़कीयों का स्थान था शंकर भगवान का संपूर्ण परिवार शिवलिंग के सामने से जहां से जल चालू होता है गिरने के लिए नीचे की और जब जल जाता है उस इस्थान पर भगवान शंकर के सारे गणों का इस्थान है फिर जब जल बहकर सामने की और जाता है जटनी तूर तक जल जाता है ऊतनी दूर तक भगवान संकर के उस जल भाぎ को गरण करने के लिए 33 कोटी देवता हो चाहिए कैंसर से जुड़ा हो और मानलो शरीर में कहीं गांठ भी हो गई हो और वो मिटी नहीं रही हो तो महाराज निवेदा ने साथ धतूरे एक धतूरे पर मोली लपेट कर वो शंकर जी के शिवलिंग के ऊपर चड़ाना छे धतूरे उसमें से एक धतूरा भगवान श्री गनेत जी का स्थान दूसरा धतूरा श्री कारती जी का स्थान तीसरा धतूरा आशुक सुंतरी का Steel महाराज चंकर भगवान की जगडंबा जी के हस्ट्रकमल के उप्ड है एक धतूरा जहां से जल नीचे धाज और पानि जिस जगा से नीचे गिर रहाओ बिल्कुल वही पर एक धधतूर चड़ा देरा वह धिस धतूरे लेकर और जहांगे ऑफिस लेकर आना एए दीरे दीरे रोग में आराम मिलना प्रारम हो जाता है ओशदियां धीरे धीरे समाक्त हो जाती है और व्यक्ति स्वस्थ हो जाता है यह केवल शिवरात्री के दिनी होता बारों महीने शिवरात्री आती है आप किसी भी शिवरात्री को कर सकते किसी भी शिवरात्री